आपका बहुत बहुत खायर मगदम है। आज हम सीवई बना रहे हैं। यह सूकी मीठी सीवईयां। यह बहुत अच्छी बनती है। बहुत कुछ जाइका होती है। और इसे आप दो चार दिन तक रखके खा सकते हैं। और अगर महमान आने वाले हैं तो आप दो चार दिन पहले बना के भी रख सकते हैं। इसके लिए जिन अज़जा की जुलत होगी। उसमें है यह सीवई लिए हैं। हमने बारिक वाली सीवई लिए हैं। यह बजार में पैकेट वाली मिलती है। वह 250 ग्राम है। पाव किलो ह अगर बिषाइ। हमने लिये हैं यह ड्रैफ फृ वूर्ट्स आकशे कम चाजू है यह ल्यकश सकते हैं। और कीष्मीशे haju की वैदाम को टुकड़ों में कर लिया है। और यह किस्मिशे यह आप प्रको सेले कहते हैं जाइन हया हो कि अधिनारी खुसा कर सकते हैं जाएं भीं आरकषता आकृता में कर सकता हैं अगर नहीं तो इतनी भी रखला हैं जितनी स्मी है तो ईय हमारे पास मावा है कि मीठाओ ला मावा है यह हमरे देर सो theft लिया है यह साफरान की रेशी है, यह हमने लिया है तोड़ा सा पुश्वुक के लिए और यह इलाइची पौडर है, इलाइची की ताने हमने निकाल लिये थे, 8-10 इलाइची है और उसके अंदर हमें शकर, शकर के साथ उसे पीस लिया है, यह हमारा देशी गी है, हज बेजरुरत हम अब पहले हम सीमें को भूनके के लिए जालने के लिए लएेची के लिए के लिए उसके बाद में सीमें को भूनने के लिए, इसके लिएफ हमारे पास Diese 5- 10 लिटर, बुल-फैड दूद और इसे भी हम कैसे उसे यूसके अब करना हाएँ अब टिखाते हैं, और सभ से पहले जाल दिया एक चमच्छ और अब हम पहले सबसे पहले काजु तल के निकालेंगे अब दीमी आच रखी हमने जल जाएंगे यह ज्यादा फ्राई नहीं करना है अब यह बादाम, इस्ताम और यह काजु के पीस इसको भी फ्राई करके निकालना अब जलने नहीं देना है फोरा निकालना है अब इसी में किश्मिश्मिश्मि डाल देंगे ना दिन अब यह हम घी में वड़ा सा इलाइची पाउडर दालें और यह भी सीमी डाल देंगे इसे हलका बूजे रोस्टेडी है लेकिन इसको अच्छे से फोड़ा सा प्राई कर लेना है ताके जो है यह जब इसको घी लग जाता है तो यह चिपकती नहीं है और खुली-खुली बनती है इसका हम भून लेते हैं फिर आपको दिखाते हैं नाजरीन यह दूध हमने जोश ले लिया है और इस दूध में हम आप शकाटर मिला देंगे इसे में हम यह जाफरान भी मिला देंगे चम्मस से चलाएंगे इसे शकर पिगलने दक इसे पकने देंगे और यह मावा जो है इसे हम थोड़ा सा गानिशिंग के रख देंगे और बाकी इसमें मिला देंगे सीविया हमने भून के रखी हुई है तयार है हमारी सीविया बस अब यह दूध दालना है हमें अच्छे से मिक्स करना है और फिर इसे दंपे रख दिना यह मावा भूल जाएगा शकर भी गूल जाएगी इसके बाद में हम इसमें पर डालेंगे अच्छे से मिक्स करेंगे और रख दंपे रखेंगे और फिर बाद में तंपे रूने के बाद में हम इलाईची कोड़ोस में अब इसे पका लेते हैं शकर गूलने तर और फिर करते हम यह दूठ है इसमें डाल देते हैं बिसमें लैरमान रहीं तो पखने देते हैं यह जजब हो जाएगा इसके बाद इकाते हैं नाजरीम अभी यह जह हमने दूठ डाल दिया था इसमें और यह भी दूठ है इसका मुष्य जो है अभी कम हो गया है अब हम इसमें ड्राइफ फूर जो है हाफ डाल देते हैं तो रहा गार्णिशीं के लिए बचा लेते हैं और इलाई की पौडर भी हम क्या गड़ते हैं इसमें डाल जालेंगे पूरा बचा लिए अज़के हाथों से इसे मिक्स करना है और इसको दम पे 5-7 मिट के लिए रख देना है डखकन लगा के और यह बहुत अच्छे से सूख जाएगी और अच्छी बन जाएगी अगर चाहिए तो इसके नीचे हम तबा भी रख सकते हैं और यह तो फिर आज को बहुत स्लो करना है और रख देना है इसको डखकन लगा अपने दोस्तों के जाद शेयर करें मेरा यह चैनल देखने के लिए आपका बहुत बश्चुक्रिया और अपनी दुआ में मुझे शामिल रखे अल्ला हाफिज